हेलो एवरीवन, अगेन इतने सारे तुम्हारे क्वेरीज, पर्सनल मैसेजेस आ रहे हैं, कॉल आ रही हैं, तो बेटर है मैं एक छोटा सा वॉइस ओवर में तुम सबके डाउट्स क्लियर कर देती हूँ। तो number one, best, like first of all congratulation, तुम लोग इतना वेट कर रहे थे अपने रिजल्ट का, अभी वो फाइनली आ गया है। अभी पहला क्वेश्चन है कि जिन लोगों के रिजल्ट में जो ग्रेड्स ER गिवन है या Ab गिवन है या फिर F गिवन है, तो अब क्या होगा? लाइक मैं बता दूँ, ER मतलब इसेंशियल रिपीट, कि मार्क्स पेपर रिपीट करना पड़ेगा। F का मतलब पता है तुम्हें फेल होता है, और Ab का मतलब एब्सेंट होता है। तो देखो प्रॉब्लम मिस्टेक्स यूनिवर्सिटी की तरफ से जब है, जब आपके किसी पेपर में Ab ग्रेड शो हो रहा है बट आपने you you, uh, sit for the exam, आपने अपने अकॉर्डिंग एग्जाम दिया है लेकिन रिजल्ट में Ab show हो रहा है, तो वहाँ पर यूनिवर्सिटी की मिस्टेक है। आप जा सकते हो नॉर्थ कैंपस में, वहाँ पर डिस्कस करो ये प्रॉब्लम को। दूसरा, जिनके, अ, सब्जेक्ट के सामने, स्पेसिफिक सब्जेक्ट के सामने F ग्रेड है, F का मतलब होता है फेल, या फिर, अ, ER गिवन है मतलब इसेंट कंपार्टमेंट नहीं बोलते इसको, बस वही वाली चीज़। अगर आपके F ग्रेड तीन सब्जेक्ट्स में है या फिर दो सब्जेक्ट्स में है तो आपको प्रमोट तो कर दिया, जैसे आप थर्ड ईयर, अ, थर्ड सेमेस्टर की पढ़ाई कर रहे हो ना, तो अगर सेकेंड सेमेस्टर में आपके किसी भी सब्जेक्ट्स में ER show हो रहा है या F show हो रहा है तो उन पेपर को आप क्लियर कर सकते हो जब आप फोर्थ सेमेस्टर में पहुंचोगे, ठीक है। तो फोर्थ सेमेस्टर के अपने एग्जाम्स होंगे, चार पांच जितने भी सब्जेक्ट्स होते हैं वो दोगे, उनके साथ आप ये सब्जेक्ट दे सकते हो जो आपके इसेंशियल रिपीट्स के सेकंड सेमेस्टर में आए हैं, या फिर जिस भी सब्जेक्ट्स में आप फेल हो। अगर चलो मान लो फोर्थ सेमेस्टर में नहीं दे पाए आप, तो आप सिक्स सेमेस्टर में पहुंचोगे जब फाइनल ईयर में, तो आप ये वाले एग्जाम दे सकते हो, मतलब देने पड़ेंगे। आप ये मान लो ग्रेजुएशन तीन साल की होती है, ज़्यादा से ज़्यादा आप छः साल तक, पाँच साल तक ड्रैग कर सकते हो, ठीक है। तो डिग्री तभी मिलेगी जब आप सब एक सब्जेक्ट्स में क्वालिफाई कर जाओगे, ठीक है। अभी दूसरी बात यह है कि जिनको स्टूडेंट्स को इतना श्योरिटी है ना कि मैम पेपर अच्छा गया था लेकिन एग्जाम में F रिजल्ट आ रखा है, तो मैं ये बोल रही हूँ अगर आप इतने ही श्योर हो कि एग्जाम अच्छा गया था, आप फेल नहीं हो सकते, तो आप क्या करो, आप रीचेकिंग के लिए अप्लाई कर दो। अब मैं बताती हूँ रीचेकिंग की, अ, सच्चाई मैं बता दूँ, अब बीइंग अ टीचर, देखो भाई अगर आप बहुत ज़्यादा श्योर हो तो ही रीचेकिंग के लिए डलवाओ, क्योंकि रीचेकिंग पर सब्जेक्ट्स में लगते हैं अमाउंट, पैसे लगते हैं, ठीक है। आप ऐसे ही नहीं अप्लाई कर सकते, you have to pay thousand rupees हर एक सब्जेक्ट के। दो पेपर में अगर F ग्रेड शो हो रहा है, यानी दो पेपर की रीचेकिंग करानी है, तो दो हज़ार रुपये ऐसे ही सीधा जाएंगे, ठीक है। अ- अब रीचेकिंग में भी बहुत कम ऐसे चांसेस होते हैं जो आप फेल शो हो रहे हो और आपको पास भी कर दे, एक दो नंबर बढ़ना भी मुश्किल होता है। और रीचेकिंग का मतलब वो आपको पेपर नहीं शो करेंगे, रीचेकिंग के बाद अगर ग्रेड बढ़ते हैं घटते हैं, सिर्फ फाइनल रिजल्ट आपको देंगे, पेपर आपको नहीं दिखाया जाता। ये पॉलिसी होती है हर यूनिवर्सिटी की, ठीक है।
तो मैं यही सजेस्ट करती हूँ, अगर आप लोगों का F ग्रेड show हो रहा है या ER इसेंशियल रिपीट आ रहा है या फिर एबसेंट आ रहा है, अगर पेपर दिया एबसेंट आ रहा है तो आप हाथ पैर उठाओ इस चीज़ के लिए कि पेपर दिया था, नहीं तो आराम से चुपचाप अच्छे बच्चों की तरह दोबारा से एग्ज़ाम दे दो। एग्ज़ाम जब दोबारा देने के लिए फॉर्म निकलते हैं वो फिल कर देना टाइम पे, ठीक है, जिस जो भी आपको री एग्ज़ाम्स देने हैं तो वो ऐड हो जाएंगे। अदरवाइज सिक्स Semester तक पहुंच जाओगे फाइनल ईयर के, अगर जो भी एग्ज़ाम नहीं क्वालिफाई कर पाए तो ऑनर्स की डिग्री, ग्रेजुएशन की डिग्री नहीं मिलेगी आपको। आप ये वाले, अगर आप 2nd semester में जिन बच्चों, जो बच्चे फेल हैं स्टूडेंट्स, ठीक है, या इसेंशियल रिपीट आ रखा है, आप फाइनल ईयर तक, मतलब आपके पास चॉइस होती है, फाइनल ईयर में भी इसके एग्जाम्स दे सकते हो, री एग्जाम दे सकते हो। तो री एग्जाम होंगे आपके, क्वालिफाई कर लेना जब तक। अगर किसी भी सब्जेक्ट्स में आप ER show हो रहा है, इसेंशियल रिपीट है, तो डिग्री नहीं मिलेगी। हर एक सब्जेक्ट्स में, चाहे वो फर्स्ट Semester हो, सेकंड हो, थर्ड हो, फोर्थ हो, फिफ्थ हो, सिक्स हो, सभी सब्जेक्ट्स में क्लियर होंगे तभी डिग्री मिलेगी, ठीक है। तो इसीलिए, अ, थ्री ईयर मिनिमम होता है और five year max to max होता है to qualify, uh, to get the degree at the graduation level, ठीक है। और इन सब के लिए जाना कहाँ पड़ेगा, नॉर्थ कैंपस, वहाँ पर पूछ, वहाँ पर जाओ, S O L, uh, uh, schools of open learning में एडमिन होते हैं, विंडोज होती हैं बाहर, वहाँ पर जाके पता करो, ठीक है। बट मैं यही सजेस्ट करूँगी रीअप्लाई के लिए डाल देना, ठीक है। अगर बहुत ज़्यादा शोर हो तो फिर रीचेकिंग के लिए डालना, because rechecking में, अ, अमाउंट ही जाती है बच्चों की, होता कुछ है नहीं। ये अपने एक्सपीरियंस में बता रही हूँ, and because I am a faculty so I can tell this thing on a fact basis. <clears throat> Congratulation उन स्टूडेंट्स के लिए जिनका सी जी पी ए अच्छा बन रहा है। एंड, uh, स्टिल अगर फिर भी आप लोगों को डाउट्स है, जैसे मुझे तुम में से काफ़ी लोग मैसेज कर रहे थे कि पेपर अच्छा गया था लेकिन F ग्रेड show हो रहा है। F का मतलब, मतलब फेल है, ठीक है। अगर ER भी हो रहा था ना, थोड़ा डाउट होता है कि एक दो नंबर कम रह गए थर्टी थ्री में, मतलब थर्टी थ्री होने में, because usually, अ, तैंतीस वाला कंसीडर किया जाता है, स्टूडेंट ने क्वालिफाई कर दिया एग्जाम तो थर्टी टू थर्टी वन बन रहे हैं, उसको कंसीडर किया जाता है ER। फेल का मतलब सेवनटीन ट्वेंटी मार्क्स बन रहे होंगे, आप ये संभाल के चलो। उसके बाद आप इतने श्योर हो कि अच्छा ही पेपर गया था तो रीचेकिंग करवा लो, बट ठीक है, मुझे लगता है रीचेकिंग का आज तक तो मुझे फ़ायदा नज़र आया नहीं, स्टूडेंट्स खुश है रीचेकिंग करवा के, ठीक है। तो it's better है कि एग्ज़ाम दे देना, इसका फोर्थ Semester में दे सकते हो आप, सेकेंड ईयर के 2nd semester के, अ, जो भी एग्ज़ाम्स हैं, री एग्ज़ाम्स हैं, और क्योंकि बस थोड़ा सा बर्डन हो जाता है, इसलिए मैं बोलती हूँ सेमेस्टर वाइज साथ क्वालिफाई करके चला करो, ये, अ, री एग्ज़ाम इसेंशियल रिपीट पर मत डालो, because फिर बाद में चीज़ें बर्डन बन जाती है। क्योंकि आप, आप जब भी सेमेस्टर थर्ड Semester में आओगे, फोर्थ में आओगे, उसके पांच सब्जेक्ट होंगे और ऊपर से तुम फिर कैरी फॉरवर्ड कर रहे हो दो तीन सब्जेक्ट जिसमें भी ER या F show हो रहा है। I hope, um, छोटे से वॉइस ओवर में छः मिनट के डाउट्स क्लियर हो गए होंगे सबके, बट अगर फिर भी कोई डाउट है तो, बेटर है ग्रुप पे ही मैसेज कर दो, अब क्या छुपा रही हो तुम। हाँ, पर्सनल मैसेज करके कोई फ़ायदा नहीं है। प्रॉब्लम है तो कन्फ्रंट करो इसको, बिकॉज पर्सनल मैसेज करोगे तो देख लिया तो अच्छी बात है, यूजुअली मैं देखती भी नहीं हूँ क्योंकि नंबर सेव है नहीं किसी के। ठीक है, सो थैंक यू।